हेलो दोस्तों, welcome to my channel my ssc exam. आज दिल्ली पुलिस constable 2023 का एग्ज़ाम का पहला दिन था। उसकी पहली और दूसरी शिफ्ट का पेपर पूरा हो चुका है। उसमें जो जीके के क्वेश्चन 50 क्वेश्चन काफ़ी अच्छा खासा वेटेज रहा है, उसमें 50 क्वेश्चन आए हुए थे। वे क्वेश्चन ज़्यादातर कैंडिडेट बोल रहे हैं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए हुए हैं, जो पिछली 2020 वाली वैकेंसी में पेपर हुआ था उसी से क्वेश्चन उठाए जा रहे हैं। तो मैं ये जो क्वेश्चन लेके आया हूँ ये प्रीवियस ईयर 27 नवंबर 2020 सेकेंड शिफ्ट के सारे क्वेश्चन 50 क्वेश्चन लेके आया हूँ। ये ज़रूर पढ़ के जाएं क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो आप इन्हें तैयार करके ज़रूर जाएं। आ, आपको काफ़ी अच्छी इसमें हेल्प मिल सकती है। तो पहला क्वेश्चन है जीके का कि भारत के संविधान सभा के मौलिक अधिकारों, अल्पसंख्यकों और आदिवासी और बहिष्कृत क्षेत्रों पर सलाहकार समिति के अध्यक्ष थे। नंबर एक है वल्लभ भाई पटेल, नंबर दो बी आर अंबेडकर, नंबर तीन राजेंद्र प्रसाद, नंबर चार ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू। तो इसका राइट आंसर बताएंगे, भारत के संविधान सभा के मौलिक अधिकारों, अल्पसंख्यकों और आदिवासी बहिष्कृत क्षेत्रों पर सलाहकार समिति के अध्यक्ष थे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक वल्लभ भाई पटेल। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन गजल के दोहे को निरूपित करने के लिए प्रयुक्त शब्द नहीं है? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। आपको पता है कि एसएससी जो एग्ज़ाम कराती है, टीसीएस, वो प्रीवियस ईयर ही क्वेश्चन उठा के लाती है, वही क्वेश्चन इधर उधर करती रहती है, लेकिन इसलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जरूर करके जाएं। अगर ये क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन गजल के दोहे को निरूपित करने के लिए प्रयुक्त शब्द नहीं है? मक्ता, मतला, मांड, मंड, मिश्रा। तो इसका राइट आंसर बताएंगे ऑप्शन नंबर तीन, इसका राइट आंसर हो जाएगा मांड या मंड। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये सारे ओरिएंटेड क्वेश्चन है जो आए हुए हैं 2020 वाली वैकेंसी में, 27 नवंबर 2020 सेकेंड शिफ्ट के ये सारे क्वेश्चन ओरिएंटेड हैं। तीसरा क्वेश्चन है, मानवता के लिए गुलबेनकियन पुरस्कार 2020 को प्रदान किया गया था। नंबर एक है Jamie Margolin, Yara Shahidi, Greta Thunberg, Malala Yousafzai. तो इसका राइट आंसर बताएंगे, करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है ये। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन ग्रेटा थनबर्ग। बिल्कुल ये रट लो, यही क्वेश्चन आ सकते हैं आपके एग्जाम में, तो इन्हें बिल्कुल रट के जरूर जाएं। नंबर चार है ग्राहम रीड अगस्त अगस्त 2020 तक भारतीय पुरुषों की टीम का मुख्य कोच है। Cricket, football, hockey, basketball. Graham Reid अगस्त 2020 भारतीय पुरुषों क्रिकेट टीम का मुख्य कोच कौन हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन हॉकी।
अगला क्वेश्चन, आर्थिक सर्वेक्षण ने अर्थशास्त्र को भोजन की प्लेट से संबंधित करने के प्रयास में थालीनॉमिक्स की अवधारणा पेश की। कब ये पेश की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, दो हज़ार उन्नीस बीस। बिल्कुल ये सारे क्वेश्चन बिल्कुल ऑप्शन सहित रट लो, कुछ भी आपको ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अब अब वो टाइम कम है तो बस previous year question लगा लो, यही बिल्कुल ऑप्शन सहित पूरा क्वेश्चन रट लो, शायद आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आ सकते हैं। छठवां क्वेश्चन है, यहाँ भरना द्वारा लिखित कहानियों में काल्पनिक शहर मालगुडी सेटिंग था। Ruskin Bond, R K Narayan, Munshi Premchand, Sudha Murty. कहानी में काल्पनिक शहर मालगुंडी सेटिंग था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, आर के नारायण। आर के नारायण द्वारा लिखित कहानियों में काल्पनिक शहर मालगुंडी सेटिंग था। तो अगला क्वेश्चन है सातवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा जानवर वैदिक भारत में अश्वमेध अनुष्ठान से जुड़ा था? हाथी, घोड़ा, सांड, बकरी। अश्वमेध अनुष्ठान से जुड़ा था तो इसका राइट आंसर हो जाएगा घोड़ा। तो आप इससे समझ सकते हैं इसमें क्या अश्वमेध, अश्व माने क्या होता है घोड़ा, आप सीधा इसी से आप पकड़ सकते थे आंसर। अगला क्वेश्चन है, त्रिपुरा का एक प्रमुख त्यौहार जिसमें पशुधन और धन के देवता की पूजा की जाती है, वो कौन सा त्यौहार है जिसमें पशुधन और धन के देवता की पूजा की जाती है? त्रिपुरा का यह प्रमुख त्यौहार है। लामपरा पूजा, केर पूजा, खारची पूजा, गारिया पूजा। तो इसका राइट आंसर बताएंगे, इसका राइट आंसर हो जाएगा चार number Garia Puja is the correct answer. अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसके साथ वेसर शब्द जुड़ा हुआ है? शास्त्रीय संगीत, आदिवासी त्यौहार, लोक नृत्य, मंदिर की वास्तुकला। इसका राइट आंसर बताएंगे, वेसर शब्द किससे जुड़ा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मंदिर की वास्तुकला। आपको पता त्यौहार और संगीत ये जो है इनसे ज़रूर क्वेश्चन आता है। दसवां नंबर है, इनाम गांव के दफन स्थल नदी के तट पर स्थित हैं। इनाम गांव में दफन स्थल किस नदी के तट पर स्थित है? माही, स्वर्ण रेखा, घोड़, पेन्नार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, घोड़। अगला क्वेश्चन, जून 2020 में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ ने भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए कितने परसेंट के संकुचन का अनुमान लगाया? आईएमएफ ने भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए कितने परसेंट संकुचन का अनुमान लगाया? छः पॉइंट दो पाँच, चार पॉइंट पाँच जीरो, दो पॉइंट दो पाँच, आठ पॉइंट पाँच जीरो। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, चार पॉइंट पाँच जीरो। अगला क्वेश्चन, राजा समुद्रगुप्त के दरबार में एक कवि और मंत्री थे, हरिसेन, बाणभट्ट, वसुमित्र, कंबन। इसका राइट आंसर बताएँगे क्या होगा। ये सारे previous year question आप ज़रूर रट के जाएँ, कुछ भी आपको एक्स्ट्रा पढ़ने की अब ज़रूरत नहीं है, टाइम कम है, बस आप प्रीवियस ईयर ये यही क्वेश्चन जो मैं करा रहा हूँ ये ज़रूर पढ़ के जाएँ, आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी इनसे। तो इसका राइट आंसर बताएंगे। इसका राइट आंसर है हरिसेन राजा समुद्रगुप्त के दरबार में एक कवि और मंत्री थे। डेली की डेली क्वेश्चन आएंगे, पचास क्वेश्चन दिल्ली पुलिस constable के लिए। तेरहवां क्वेश्चन है, महापद्मनंद ने के राज्य पर शासन किया, कोसल, मगध, वत्स, अवंती। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, मगध। ठीक है, अगला क्वेश्चन, 2020-21 तक कृषि लागत और मूल्य आयोग सी ए सी पी के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य एम एस पी की सिफारिश नहीं करता है। करंट अफेयर्स क्वेश्चन है, सूरजमुखी, मूंगफली, सोयाबीन, अलसी का बीज। तो इसका क्या हो जाएगा right answer? C F C के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य एम एस पी की सिफारिश नहीं करता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, अलसी का बीज। अगला क्वेश्चन पंद्रह number, the disciple Chaitanya Tamhane द्वारा में एक पुरस्कार विजेता फिल्म है, गुजराती, मराठी, हिंदी, अंग्रेजी। फटाफट सारे क्वेश्चन स्पीड में आपको करा रहे हैं। The disciple Chaitanya Tamhane द्वारा में एक पुरस्कार विजेता फिल्म है, इसका मराठी आंसर हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना हिल्टन यंग कमीशन की सिफारिश के आधार पर की गई थी। रिजर्व बैंक ने अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस तक पाकिस्तान के केंद्रीय बैंक के रूप में कार्य किया। भारतीय रिजर्व बैंक का उन्नीस सौ उनचास में राष्ट्रीयकरण किया गया था। भारतीय रिजर्व बैंक ने एक अप्रैल 1935 को परिचालन शुरू किया। उसका राइट आंसर बताएंगे कौन सा कथन गलत है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, रिजर्व बैंक ने अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस तक पाकिस्तान के केंद्रीय बैंक के रूप में कार्य किया। अगला क्वेश्चन है, मिट्टी की नमी को बनाए रखने के लिए जैविक पदार्थ की एक परत के साथ नंगे जमीन को कवर करने की प्रक्रिया को कहा जाता है। समोच्च जुताई, छत की खेती, मुलिंग, इंटरक्रॉपिंग। उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, मुल्चिंग। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? कपास को बलुई दोमट मिट्टी में उगाया जाता है। दोमट मिट्टी का उपयोग बर्तन, खिलौने और मूर्तियां बनाने के लिए किया जाता है। चिकनी मिट्टी और दोमट मिट्टी गेहूं, चना और धान उगाने के लिए उपयुक्त है। बलुई मिट्टी में जल का अंतःस्रावण दर सबसे अधिक और चिकनी मिट्टी में सबसे कम होता है। तो इसका राइट आंसर बताएंगे कौन सा आंसर राइट होगा, कौन सा कथन गलत है, इसमें गलत बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दूसरा नंबर।
अगला क्वेश्चन है उन्नीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा पद नदियों से जुड़ा नहीं है? नदी से कौन सा जुड़ा नहीं है? झरना, हो, होस्ट, विसर्प, शाखा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नदी से जुड़ा नहीं है, दो नंबर होस्ट, होस्टर। ठीक, अगला बीसवां क्वेश्चन है, बैंकिंग विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की धारा भारत में निगमित बैंकिंग कंपनी को अपने बोर्ड में निर्देशक के रूप में नियुक्त करने से रोकती है कोई भी व्यक्ति जो किसी अन्य बैंकिंग कंपनी का निर्देशक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सोलह is the right answer. ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।